जय हिंद। इस वीडियो में लोग जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। पिछले एक दो दिनों से जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी अच्छा खासा वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है। शेयर होल्डर द्वारा ज़बरदस्त डिलीवरी उठाते हुए देखा जा रहा है और साथ में कल इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है, जो इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले हैं उसको लेकर, तो उससे रिलेटेड क्या अपडेट है उसके बारे में आपको बताऊंगा। और सरकार द्वारा टेलीकॉम सेक्टर को लेकर, खासकर जो फाइव जी के नेटवर्क आने वाला है उसको लेकर क्या बयानबाजी हुई है, लोकसभा में बहस हुई है, इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, यह जो जीटीएल इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड कंपनी है, आपको पता है कि दो हज़ार चार में यह इनकॉर्पोरेट हुई थी और यह टेलीकॉम सेक्टर से बिलोंग करती है। तो सरकार की तरफ से जब टेलीकॉम सेक्टर के लिए बातें कही गई है, तो अगर आप इस कंपनी के शेयर होल्डर हैं और या आप इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यह सभी अपडेट आपको जानना जरूरी होता है। और टेलीकॉम सेक्टर में बेसिकली यह टावर और लगाने का काम करती है। अब समझेंगे इसका मार्केट कैप है एक हज़ार छियानवे करोड़ रुपया तथा शेयर प्राइस है एक रुपया पचपन पैसा। जैसे कि मैंने शुरू में आपको बताया, इसमें अच्छा खासा कल से वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है तो शेयर प्राइस में तेजी देखने को मिल रहा है। शेयर प्राइस में काफ़ी उछाल आया है पिछले दो दिनों से और हाई लगा चुका है तीन रुपया नब्बे पैसा का। तथा देखेंगे ये जो हाई है पिछले साल का है, अगस्त दो हज़ार इक्कीस का। उसके बाद से शेयर प्राइस कंटिन्यू है डाउन जा रहा था। हालांकि डाउन नहीं कहेंगे, पिछले कुछ समय से देखें तो एक कंसोलिडेटेड रेंज में इस कंपनी का शेयर प्राइस ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बाद उस कंसोलिडेशन रेंज से जरूर बाहर निकलेगा। उसके बाद हो सकता है कि हाई को भी ब्रेक कर दे, क्योंकि जिस तरह का अपडेट निकल कर सामने आ रहे हैं उससे तो यही लगता है। अब देखिए, अभी शेयर प्राइस में अभी एक दो दिनों से तेजी देखा जा रहा है, लेकिन एक सप्ताह का इसका रिटर्न अभी भी देखेंगे तो निगेटिव में ही माइनस तीन पॉइंट लगभग साढ़े तीन परसेंट निगेटिव में है और एक माह का रिटर्न भी लगभग नौ परसेंट के आसपास निगेटिव में है। हालांकि इसका साल भर का जो रिटर्न है नाइन्टी परसेंट अभी भी पॉजिटिव में है, मतलब एक साल में इतना रिटर्न दिया है। अब आइए हम लोग उस अपडेट के बारे में जानते हैं जो जिसके बारे में यह वीडियो है। तो सबसे पहले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की बात कर लेते हैं, जो मीटिंग इकतीस मार्च को हुआ है। और इस मीटिंग में कंपनी बेसिकली यह मीटिंग क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लेकर आने के लिए किया गया था। देखिए, इसमें क्वार्टर फोर का रिजल्ट किस तारीख को आएगा इसकी जानकारी नहीं दी गई है। इसमें यह बताया गया कि क्वार्टर इनसाइडर ट्रेडिंग को क्लोज कर दिया गया है। और आप जानते हैं सेबी के गाइडलाइंस के मुताबिक इनसाइडर ट्रेडिंग को किसी भी क्वार्टरली रिजल्ट के, ये नहीं कि सिर्फ क्वार्टर फोर के रिजल्ट के पहले, कोई भी क्वार्टरली रिजल्ट आता है उसके पहले इसमें इनसाइडर ट्रेडिंग क्लोज कर दी जाती है। इनसाइडर ट्रेडिंग का मतलब होता है कि कंपनी के अंदर के जो एम्प्लॉय होते हैं, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर होते हैं, उनको कुछ ऐसी जानकारी मालूम होती है जिसके तहत अगर कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ने वाला हो तो वो उसमें अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। इस तरह की जब खबर जिसको पता रहती है उसको रोकने के लिए इसमें इनसाइडर ट्रेडिंग किसी भी क्वार्टरली रिजल्ट से पहले बंद कर दी जाती है। तो सिर्फ इस मीटिंग में कंपनी ने यही बताया, इसके डायरेक्टर्स ने, कि इसमें जो इनसाइडर ट्रेडिंग है क्लोज कर दिया गया और यह क्वार्टर फोर का जब रिजल्ट आएगा उसके अड़तालीस घंटा बाद तक बंद रहेगा। अब बात करते हैं ट्रेड का। देखिए, बीएसई पर सिर्फ बात करें तो चार करोड़ छियासी लाख इसमें ट्रेडिंग देखने को मिला है और डिलीवरी कितना हुआ है तो लगभग अढ़ाई करोड़ का डिलीवरी हुआ है। अगर परसेंटेज में बात करें तो लगभग इक्यावन परसेंट के आसपास इसमें जब डिलीवरी देखने को मिली, जो काफ़ी अच्छा खासा माना जाएगा इसको। एनएससी में भी देखेंगे तो छः करोड़ सतहत्तर लाख का ट्रेड इसमें हुआ है। मतलब एक बात तो स्पष्ट है कि ट्रेड और वॉल्यूम अच्छा खासा इसमें क्रिएट होने लगा। इससे ये सब माना जाएगा कि शेयर प्राइस में उछाल आने की बहुत संभावना है। अब हम लोग सरकार के उस अपडेट के बारे में बात करते हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। समझेंगे टेलीकॉम सेक्टर को लेकर क्या बहस हुई है कल के दिन, समझिए। फाइव जी स्पेक्ट्रम की नीलामी के लिए बहस चल रही है और फाइव जी स्पेक्ट्रम का सरकार ने प्राइस काफ़ी हाई रखा है, लगभग चार सौ चौवन करोड़ के आसपास सरकार ने इसका प्राइस रखा है जो काफ़ी हाई है। इसलिए कोई भी कंपनी इस प्राइस पर फाइव जी का स्पेक्ट्रम लेने के लिए तैयार नहीं है, मतलब कंपनियों के लिए तो ज़्यादा है ही। अब देखिए ये जो प्राइस रखा गया है स्पेक्ट्रम नीलामी का, ये दूसरे देशों से भी काफ़ी अधिक है। अगर हम यूके से कंपेयर करें तो सात गुना अधिक है, फ्रांस से चार गुना अधिक है, जबकि दूसरे देशों में फाइव जी के लिए जो स्पेक्ट्रम आया था काफ़ी कम प्राइस पर अवेलेबल था। तो इसीलिए कल कल लोकसभा में इस पर बहस चल रही थी। शशि थरूर जो कांग्रेस के नेता हैं उन्होंने कहा कि इसको जो प्राइस है स्पेक्ट्रम नीलामी का उसको कम करना चाहिए, नहीं तो हम लोग दूसरे देशों से पीछे रह जाएंगे। उनके इस बात में लॉजिक है, तर्क है। तो सरकार ने कहा है कि चलो ठीक है, यह जो प्राइस है उसको कम करने के लिए हम लोग विचार करेंगे। तो अब हो सकता है कि अगर सरकार इसको स्पेक्ट्रम नीलामी का जो प्राइस रखा है कम करती है तो इसका फायदा इस तरह की कंपनी को मिल सकता है, क्योंकि फाइव जी के लिए जो टावर लगाने का काम करेगी तो यह जो कंपनी है GTL infrastructure basically tower लगाने का ही काम करती है, तो इसका फायदा इस कंपनी को मिल सकता है और जिसका जब फायदा मिलेगा तो इसके शेयर होल्डर्स को लिए अच्छी खबर ही है। अब देखिए अभी दिक्कत ये कि कंपनी एएसएम लिस्ट में है और एएसएम लिस्ट में भी स्टेज वन में है, तो अगर इस तरह का खबर मिलता है, इस कंपनी को ऑर्डर मिल जाता है फाइव जी का स्पेक्ट्रम आने के बाद, तो बहुत जल्द या वैसे भी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, तो इससे भी उम्मीद है कि कंपनी एएसएम लिस्ट से जल्द बाहर आ सकती है। और क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है तो उसमें आपको हो सकता है कंपनी अपने कर्ज को कम करते हुए दिख सकती है। आपको पता है कंपनी को लगभग पाँच हज़ार करोड़ का कर्ज जो काफ़ी अधिक है। इसके अलावा प्रमोटर्स भी इसमें अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते हुए आपको देख सकते हैं, दिख सकते हैं अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट जल्दी आता है और अच्छा आता है तब। तो ये कुछ अपडेट थे जिसके बारे में मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको पसंद आए होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।